नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। हर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा डिटेल से भी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, बहुत ज़्यादा डिटेल में भी नहीं जाएंगे ताकि ज़्यादा क्वेश्चंस हमारे कवर हो सकें, तो थोड़ा थोड़ा क्वेश्चंस के बारे में जानेंगे। और अभी बहुत सारे एस्पिरेंट्स का exam है तो उनको भी हेल्प मिल सके और जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनको भी हेल्प मिल सके। इस प्रेस, इस, इस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो हर एक क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 114 से डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं Kunzum pass is famous of, तो कुंजुम पास बोलते हैं कि ये कहाँ का फेमस है, कौन सी वैली का फेमस है। तो देखो कुंजुम पास जो है वो स्पीति घाटी का एक इंपॉर्टेंट दर्रा है, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। स्पीति घाटी का ये इंपॉर्टेंट दर्रा है। इसके अलावा क्वेश्चंस क्या क्या पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस ये पूछ लिए जाते हैं लाहौल और स्पीति के बारे में अगर हम बात करें तो कुंजुम दर्रा लाहौल और स्पीति में पड़ता है। इसके अलावा यहाँ पर जो है वो लालूनी जोत जो है वो पड़ता है, मुलारी जोत, मुलारी जोत जो है वो, वो भी यहाँ पर पड़ता है, और तेम्पुला, तेम्पुला दर्रा भी जो है वो यहाँ पर पड़ता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट दर्रे जो हैं वो आपने ध्यान रखने हैं ताकि exam में कुछ भी लाहौल स्पीति के इंपॉर्टेंट पासिस के बारे में पूछा जाए तो आपको हेल्प मिल सके। बाकी तो जो बेसिक्स हैं जैसे कि चंबा को पांगी से जोड़ता है, साच दर्रा, दराती दर्रा, वो तो आपको याद ही होंगे। अगर हम कांगड़ा की बात करें तो चंबा को कांगड़ा से जो है वो वारू दर्रा जोड़ता है, वो भी आपको याद ही होगा। कुल्लू घाटी की बात करें तो कुल्लू घाटी में एक एनिमल दर्रा पड़ता है। यहाँ पर, यहाँ पर जो है वो एनिमल दर्रा, देखो एनिमल मूवी आई तो वहाँ से आप ध्यान रख सकते हैं एनिमल दर्रा कहाँ पर पड़ता है, कुल्लू में जो है वो पड़ता है। साथ में ही आप ध्यान रख सकते हैं कि चंद्रखानी दर्रा जो है वो भी यहाँ पर पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखें 115 बोलते हैं Hatu peak is located in which district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि हाटू पीक, हाटू चोटी जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जो है वो स्थित है। अगर हम हाटू पीक की बात करते हैं तो हाटू पीक जो है वो कहाँ पर स्थित है, 115 का option D none of these जो है वो सही आंसर है। ये जो है वो शिमला में स्थित है, तो शिमला ऑप्शन में दिया नहीं गया है, ऑप्शन शिमला इसका सही आंसर होगा अगर शिमला में दिया हो गया होगा। कई बार पूछ जाते हैं कि हाटू, हाटू पीक जो है वो किसके समीप स्थित है, तो ये नारकंडा के समीप जो है वो स्थित है। तो वो भी आपने ध्यान रखना है कि नारकंडा डिस्ट्रिक्ट शिमला में पड़ता है, नारकंडा के समीप जो है ये पीक स्थित है। यहीं पर एक साथ में लेक भी जो है वो लगती है, वो लेक भी exam में आपसे पूछी जा सकती है कि कहाँ पर वो लेक स्थित है, या फिर कुछ और क्वेश्चन वहाँ से बन सकता है। तो वो लेक कौन सी है जो यहाँ पर इसी, इसी के समीप जो है वो स्थित है। यहाँ पर तानू जुब्बल झील जो है वो स्थित है, ये नारकंडा के समीप शिमला में ही जो है वो स्थित है। शिमला में और कौन कौन सी झीलें स्थित हैं, शिमला में जो है वो एक, एक तो यहाँ पर चंद्रनाहन झील जो है वो आती है, चंद्रनाहन झील आपने ध्यान रखनी है। यहाँ पर ब्रादुनसर झील आती है, ब्रादुनसर झील जो है ना ये डोडरा कवार और सांगला वैली जो किन्नौर की है ना उनके बीच में स्थित है। तो ये ध्यान रखना है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्रादुनसर झील जो है वो कहाँ पर स्थित है, डोडरा कवार जो कि शिमला में पड़ता है और सांगला जो कि किन्नौर में पड़ता है उनके बीच में स्थित है। या तो ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि डोडरा कवार और सांगला के बीच में कौन सी झील स्थित है। एक कराली झील आती है, कराली झील भी जो है वो शिमला में ही पड़ती है। शिमला में अनाडेल ग्राउंड भी पड़ता है। अनाडेल ग्राउंड से जो था वो क्या हुआ था, यहाँ से डुरंड कप जो था वो स्टार्ट किया गया था 1888 में जो था वो डुरंड कप, कप की शुरुआत यहाँ से की गई थी। अगला क्वेश्चन देखें 116 नंबर क्वेश्चन बोलते हैं छड़ी यात्रा स्टार्ट फ्रॉम। तो छड़ी यात्रा जो है वो कहाँ से स्टार्ट होती है, कहाँ पर फेमस है ये छड़ी यात्रा, ये चंबा से स्टार्ट होती है, ऑप्शन बी सही आंसर है। आपने सुना होगा चंबा का चंबा में जो मणिमहेश यात्रा होती है, मणिमहेश के लिए यात्रा होती है, तो बस छड़ी यात्रा उसी से संबंधित है। आपने क्या ध्यान रखना है यहाँ से, और आपने ये ध्यान रखना है यहाँ से कि मिंजर मेला जो है वो चंबा में लगता है, एक तो ये बात ध्यान रखें। बाकी ये कई बार क्वेश्चन पूछने वाला ना इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ, पूछ लेता है कि ये जो छड़ी यात्रा यहाँ पर होती है ना, ये कब होती है या फिर किस तरह से जो है वो होती है, क्या क्या यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो आपने ध्यान रखना है कि इसको भरमौर यात्रा भी कहते हैं, अगस्त के महीने में जो ये स्टार्ट होती है। छतरारी यात्रा भी जो है वो होती है यहाँ पर, छतरारी यात्रा जो है वो सितंबर में जो है वो होती है, सितंबर में स्टार्ट होती है। और इस तरह से जो है यहाँ से मिंजर मेले के बारे में पता होना चाहिए कि second Sunday of Sawan month को जो है ये स्टार्ट होता है, वो भी इंपॉर्टेंट है। सूही मेला जो कि अप्रैल के महीने में लगता है डिस्ट्रिक्ट चंबा में, वो भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है वन वन सेवन क्वेश्चन, बोलते हैं which of the following state is located on the south east of Himachal Pradesh. मैंने इस तरह से कल परसों ही आपको डायरेक्शन बना बनाकर दिखाई थी। तो इस तरह से अगर हम ईस्ट वेस्ट साउथ और नॉर्थ करेंगे ना, तो साउथ ईस्ट यहाँ पर जो है वो कौन सा आता है, साउथ ईस्ट। यहाँ पर अगर वो मैप आपके माइंड में है ना, मैंने मैप आपको उस दिन दिखाया था, तो वहाँ पर उत्तराखंड आता है, उत्तराखंड यहाँ पर आता है। यहाँ जैसे पंजाब आ जाता था, यहाँ पर लद्दाख आ जाता था, यहाँ पर जो है वो जम्मू कश्मीर इस साइड पड़ता था फिर, और यहाँ पर हमने पंजाब के अलावा हरियाणा भी यहाँ पर पड़ा था, और हरियाणा के अलावा इस साइड हमने तिब्बत पढ़ा था, तिब्बत जिसको प्रेजेंट टाइम में चाइना, चाइना ऑक्यूपाइड तिब्बत जो है वो यहाँ पर पड़ता है। तो ये सारा हमने ना मैप के थ्रू समझा था, और वो मैप अगर आपके माइंड में एक बार बैठ गया ना तो क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता। 117 का ऑप्शन ए सही आंसर हो गया उत्तराखंड। उत्तराखंड को हिमाचल के साथ किस तरह से जोड़ सकते हैं, देखो उत्तराखंड में अगर आपने ध्यान रखना है नदियों के बारे में तो यमुना नदी, यमुना नदी ना हिमाचल प्रदेश में निकलती नहीं है, बहती ज़रूर है हिमाचल प्रदेश में, परंतु ये यहाँ पर, यहाँ पर जो है वो क्या होता है, निकलती नहीं है। तो ये उत्तराखंड साइड से कहीं से आती है, यमुनोत्री से निकलती है, तो ये एंटर कर जाती है हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के सिरमौर ज़िले में जो है वो एंटर करती है और खादर मांझरी नामक स्थान पर एंटर करती है। तो उत्तराखंड से ही यहाँ को, यहाँ की ओर ये आती है, फिर यहाँ से ये हरियाणा की ओर चली जाती है। यहाँ पर उत्तराखंड है, यहाँ से हिमाचल की ओर आएगी और हरियाणा की ओर जो है वो चली जाएगी। हरियाणा में जब ये प्रवेश करती है ना तो हिमाचल प्रदेश को ये ताजेवाला के समीप जो है वो छोड़ देती है। उसके बाद आपको पता है जो गंगा नदी है, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदियों में से जो है वो यमुना एक है। और इसके अलावा ये भी पता है कि दिल्ली यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है, आगरा यमुना नदी के किनारे स्थित है। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। 118 नंबर क्वेश्चन देखें, बोलते हैं Kheer Ganga hot water spring are located in. तो बोलते हैं कि Kheer Ganga hot water spring कहाँ पर स्थित है? ये खीर गंगा हॉट वाटर स्प्रिंग जो है वो कुल्लू में स्थित है। ऑप्शन डी सही आंसर है। अब कुल्लू में ये खीर गंगा हॉट वाटर स्प्रिंग स्थित है। हमें पता होना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से इस तरह के वाटर के स्प्रिंग हैं जो exam में पूछे जा सकते हैं। एक तो तत्तापानी डेफिनेटली exam में क्वेश्चन बनता है, यहाँ से सतलुज नदी के किनारे जो है ये स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। मंडी डिस्ट्रिक्ट में जो है तत्तापानी स्थित है।
कुल्लू में बात की जाए खास तौर पर तो कुल्लू में जो है वो बहुत सारे आते हैं। खीर गंगा यहाँ पर आता है, वशिष्ठ यहाँ पर आता है, कसोल यहाँ पर आता है, ये सारे के सारे जो हैं वो कुल्लू में आते हैं। और आपने ध्यान रखना है कि इसी तरह ना, इसी तरह एक क्वेश्चन exam में क्या पूछा जाता है कि मणिकर्ण जो है वो कुल्लू में स्थित है, परंतु उसको किसके साथ जोड़ा जाता है? मणिकर्ण को जो है वो भगवान शिव के साथ जोड़ा जाता है, माता पार्वती के साथ जो है वो जोड़ा जाता है। पार्वती नदी ना, पार्वती नदी यहाँ पर साथ में ही बहती है, जहाँ पर मणिकर्ण के ये पानी के स्रोत हैं, पानी के चश्मे हैं। मणिकर्ण पार्वती नदी यहाँ पर ही बहती है साथ में, और पार्वती नदी आगे चलकर जो है वो क्या होता है, आगे चलकर जो है वो ब्यास की सहायक नदी बन जाती है। मणि और कर्ण, कान की मणि जो था वो माता पार्वती की यहाँ पर गुम हुई थी। फिर उसके बाद जो था वहाँ पर जब भगवान शिव उसको ढूंढ रहे थे तो जब नहीं मिल रही तो भगवान शिव ने पानी की और जब देखा ना बड़े क्रोध से, तो कहते हैं कि वहाँ से बहुत सारी रिंग्स जो था वो निकली थी और फिर वहाँ से क्या हुआ था, वो पानी उबलने, बॉइलिंग पॉइंट पर आ गया था अपने, और उसी तरह से वहाँ पर अब पानी गर्म ही रहता है एक तरह से देखें। पार्वती नदी फिर साथ में ही है, माता पार्वती के नाम पर उस नदी का नाम पड़ा, परंतु पार्वती नदी निकलती कहाँ से है, ये भी तो क्वेश्चन बनता है। पार्वती नदी जो है वो मनतलाई झील से जो है वो निकलती है, मनतलाई झील से पार्वती नदी निकलती है, ये आपने ध्यान रखना है। ये आपको पता होनी चाहिए कि ये जो मन मनतिलाई झील है ना, ये कुल्लू में स्थित है और यहाँ से पार्वती नदी का स्रोत है ये। अगला क्वेश्चन देखें, एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन बोलते हैं who was the last Mughal governor of Kangra fort in seventeen forty. तो बोलते हैं कि कांगड़ा किला जो था ना, कांगड़ा किला, कांगड़ा किला का जो अंतिम मुगल गवर्नर था वो कौन था? 1740 की ये बात की जा रही है। तो 1740 में इसका अंतिम मुगल किलेदार था सैफ अली खान। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। सैफ अली खान इसका अंतिम मुगल किलेदार था, ये क्वेश्चन सही है। परंतु हम यहाँ से ना एक दो नहीं सीधे पाँच दस क्वेश्चन जो है वो जानेंगे ताकि आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट यहाँ से क्लियर हो सकें। आपने ध्यान रखना है कि क्वेश्चन पूछ जाता है कि एक हज़ार नौ ईस्वी पर कांगड़ा पर किसने अटैक किया था, तो मोहम्मद गजनवी ने कांगड़ा के ऊपर अटैक किया था। उस टाइम कांगड़ा के ऊपर कौन रूल करता था, तो उस टाइम जो था वो कांगड़ा के ऊपर राजा जगदीश सिंह, जगदीश चंद जो था वो रूल किया करते थे। 1043 तक जो था वो महमूद गजनवी वहाँ पर रहा था, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। आपने ध्यान रखना है कि कांगड़ा किले पर मोहम्मद बिन तुगलक ने कब अटैक किया था, तो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा कांगड़ा किले पर कब अटैक किया गया था, 1337 में किया गया था। उस टाइम कांगड़ा के राजा कौन हुआ करते थे, उस टाइम कांगड़ा के राजा जो था वो पृथ्वी चंद्र जो था वो हुआ करते थे। 1365 पर भी कांगड़ा पर अटैक किया गया। 1365 पर कांगड़ा पर जो था वो फिरोज शाह तुगलक ने अटैक किया था। उस टाइम कांगड़ा के राजा कौन हुआ करते थे, राजा रूपचंद जो था वो उसके वहाँ उस टाइम जो है वो वहाँ के राजा हुआ करते थे। पाँच छः क्वेश्चन तो यहीं से हो गए, कब अटैक किया, कौन राजा था, किसने अटैक किया, पाँच छः क्वेश्चन तो ये हो गए। आपने ध्यान रखना है साथ में कांगड़ा से निकली जसवां रियासत, तो जसवां रियासत की स्थापना किसने की थी, ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। ये पूरब चंद के द्वारा जो था जसवां रियासत की स्थापना जो था वो की गई थी।
अब आपने ध्यान रखना है कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि जब कांगड़ा किले को जो है वो अंतिम मुगल गवर्नर किलेदार यहाँ के कौन थे, परंतु एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि 1618 में जो है वो जहांगीर ने जो था वो किसे कांगड़ा फोर्ट को कैप्चर करने के लिए भेजा था। 1618 की ये बात है। तो 1680 में कांगड़ा किले पर कांगड़ा किले को कैप्चर करने के लिए जो था वो भेजा गया था सूरजमल को। ये आपने ध्यान रखना है, सूरजमल को जो था वो भेजा गया था कि आप जाओ और यहाँ पर कैप्चर करो, परंतु उनका कुछ आपसी डिस्प्यूट वहाँ पर हो गया था मुगल सेना के कारण, वो सफल नहीं हो पाए थे। उसके बाद जहांगीर भी जो है वो यहाँ विजिट करता है आकर। तो जहांगीर जब विजिट करता है तो उस टाइम कांगड़ा का राजा कौन था, आपने ये ध्यान रखना है। उस टाइम कांगड़ा का राजा बालभद्र जो था वो हुआ करता था। तो क्वेश्चन पूछ जाएगा कि who was Raja of Kangra when Jahangir visited Kangra. तो बोलते हैं उस टाइम कांगड़ा के राजा कौन थे, उस टाइम कांगड़ा के राजा जो था वो बालभद्र जो था वो हुआ करते थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये भी ध्यान रखें। पाँच दस क्वेश्चन क्लियर हो गए यहाँ से, डाउट तो नहीं रहा, नहीं रहना भी नहीं चाहिए। 120 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who drove out the Sikhs from Sibba state during the second Sikh war. तो बोलते हैं जब सेकंड सिख वॉर हुआ था, क्वेश्चन हमने डिस्कस किया हुआ है मिशन एलाइड में पहले भी। बोलते हैं द्वितीय सिख युद्ध के दौरान जो है वो सिब्बा राज्य ने सिखों, सिब्बा राज्य से जो था वो सिखों को किसने खदेड़ा था। अब यहाँ से हम हिस्ट्री के क्वेश्चन जानेंगे, परंतु उससे पहले इस क्वेश्चन को क्लियर करते हैं। राम सिंह थे, राम सिंह के द्वारा जो था वो खदेड़ा गया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। 120 का ऑप्शन सी सही आंसर हो गया। अब यहाँ से एक बेसिक सी बात आप ध्यान रखें कि ये जो सिब्बा रियासत थी ना, इस सिब्बा रियासत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो सिब्बा रियासत का आपने ध्यान रखना है कि सिब्बा रियासत जो था वो गुलेर से अलग हुई थी और सिबराम चंद ने जो था वो 1450 में जो था उसे सिब्बा रियासत की स्थापना जो था वो की गई थी। जब जहांगीर कांगड़ा आया था तो 1622 में जो था ये जहांगीर जो था वो सिब्बा राज्य भी जो था वो आया था, सिब्बा की यात्रा भी जो था वो इसने की थी। प्रेजेंट टाइम में डाडा सिब्बा नाम से जो है उसको जाना जाता है। यहाँ से जो है वो जोड़ा जाता है बाबा कांसी राम जी को भी, उनका भी ध्यान रखना है। कई बार पूछा गया है क्वेश्चन कि बाबा कांसी राम जी का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो डाडा सिब्बा ऑप्शन में दिया जाता है वहाँ पर, जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में ही पड़ता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा होगा तो लिखा था second Sikh war. Second Sikh war का मतलब है कि सिखों का युद्ध हुआ, जिसको एंग्लो सिख वॉर कहा गया, और ये सेकंड हुआ तो इससे पहले एक और हुआ होगा, यानी कि फर्स्ट भी हुआ होगा। तो ये फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर कब हुआ था, सेकंड एंग्लो सिख वॉर कब हुआ था, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपसे। आपने ध्यान रखना है कि अगर आपसे पूछा जाता है कि फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर कब हुआ था तो वो 1845-46 में जो था वो हुआ था। अब हम बात करते हैं सेकंड सिख वॉर की, तो सेकंड एंग्लो सिख वॉर जो था वो कब हुआ था, ये 1848-49 में जो था वो हुआ था, 1848-49 में हुआ था। तो ये भी हिस्ट्री के क्वेश्चन आपके क्लियर होने चाहिए। उसी तरह हमने अलग अलग वॉर पढ़ रखे हैं, अभी तो रिवाइज करने का एक अच्छा टाइम है। तो एंग्लो मैसूर वॉर कब हुआ था, एंग्लो मैसूर वॉर जो था वो चार हुए थे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। पहला एंग्लो मैसूर वॉर 1767 से सेकंड 1769 के बीच में हुआ। सेकंड एंग्लो एंग्लो जो सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ 1780-84 में हुआ। थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर 1790-92 में हुआ और 1792 में ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम भी जो है वो होती है। और फोर्थ एंग्लो सिख वॉर जो था वो हुआ था 1790।
नाइन में। टीपू सुल्तान जो था वो मारा गया था, फिर ये भी आपने ध्यान रखना है कि टीपू सुल्तान मारा गया था। तो ये सारे क्वेश्चन हमने क्लियर कर लिए, एक रिवाइज करने का मौका मिला, हमने नहीं हाथ से जाने दिया। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं Nagarkot was the seat of power and prestige of, तो बोलते हैं कि नगरकोट जिसको प्रेजेंट टाइम में आप कांगड़ा भी कहते हैं, ये कौन सी डायनेस्टी की जो है वो एक प्रतिष्ठित गद्दी जो था वो हुआ करती थी, उनकी शक्ति प्रतिष्ठा मानी जाती थी ये। तो कटोच आपको पता है, कटोच राजा आप पढ़ते हैं, कटोच राजा घमंड चंद, संसार चंद, सुशर्मा चंद्र आप पढ़ते हैं, वो सारे आप पढ़ते हैं कि जब महाभारत का युद्ध हुआ तब सुशर्मा चंद्र ने जो था वो वहाँ पर भी जो है वो कौरवों का साथ दिया, पांडवों का साथ नहीं दिया था। और कहा जाता है कि, कि इसका मेंशन जो जो कांगड़ा नगरकोट आप कह लीजिए, त्रिगर्त आप कह लीजिए, त्रिगर्त का मेंशन जो है वो पाणिनि की जो अष्टाध्यायी है, अष्टाध्यायी ग्रंथ जो पाणिनि के द्वारा लिखा गया था उसमें भी जो है वो मिलता है। तो ध्यान रखना है कि अष्टाध्यायी ग्रंथ जो है वो पाणिनि के द्वारा जो है वो लिखा गया था, जहाँ पर त्रिगर्त का मेंशन किया गया है, आयुधाजीवी संघ जो है वो उसको कहा गया है। त्रिगर्त जो है ना वो महाभारत, पुराण, राजतरंगिनी इन सभी में मिलता है। राजतरंगिनी का तरंगिणी का नाम मैंने लिया तो राजतरंगिनी जो है वो किसके द्वारा लिखी गई थी, कलहन के द्वारा जो था ये लिखी गई थी। आगे बोलते हैं 122 में first Lokayukta of Himachal Pradesh was, तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्ता जो था वो कौन थे, तो हिमाचल प्रदेश के फर्स्ट लोकायुक्ता आपने ध्यान रखना है टीवीआर तत्ताचारी थे। टीवीआर तत्ताचारी फर्स्ट लोकायुक्त थे हिमाचल प्रदेश के। अब जब भी ये लोक लोकायुक्त की बात होती है तो हम पढ़ते हैं यहाँ पर कि लोकायुक्त प्रेजेंट टाइम में कौन है, कब बने थे, पूरा हम इस तरह से जो है वो क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। इस तरह से जब नए लो, पहले लोकायुक्त बने थे ना तब भी हमने ये क्वेश्चन पढ़ा था, जब मतलब जब कि पहले लोकायुक्त जो था वो कब बने थे, 1983 में बने थे ये, 1988 तक रहे थे। अभी जो लोकायुक्त बनाए गए हैं ना, जब वो अपॉइंट किए गए थे तब हमने पढ़ा था कि प्रेजेंट टाइम में लोकायुक्त कौन है हिमाचल प्रदेश के। देखो प्रेजेंट टाइम में चंद्रभूषण बरोवालिया जो है वो हिमाचल प्रदेश के लोकायुक्त हैं, ये आपने ध्यान रखना है। तो Chandrabhushan Barowalia, justice C B Barowalia करके भी ऑप्शन में लिखा जाता है, वो भी आपको पता होना चाहिए कि वो जो है प्रेजेंट टाइम में क्या है, लोकायुक्त हैं हिमाचल प्रदेश के, और पहले लोकायुक्त justice T V R Tatachari, option C तो इसका सही आंसर है ही। 1983 से लेकर 1983 से लेकर 1988 तक जो था ये रहे थे। साथ में अगर हम अगर आप एचआरटीसी का exam देने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि एचआरटीसी के जो मंत्री हैं, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हिमाचल के हैं, वो कौन है, मुकेश अग्निहोत्री हैं। एचआरटीसी की स्थापना कब की गई थी, तो हमने पढ़ा है कि 1974 में एचआरटीसी की स्थापना हुई थी। 1974 में अक्टूबर 2 को जो था वो इसकी स्थापना हुई थी, ये हमने पढ़ा है। 1974 में सिर्फ एचआरटीसी की ही स्थापना नहीं, कुछ और भी ऐसी इंस्टीट्यूशन है, ऑर्गेनाइजेशन है जिनकी स्थापना 1974 में हुई थी, तो वो भी हमने पढ़ रखे हैं। अब वो इंस्टीट्यूशंस कौन कौन से हैं जिनकी स्थापना 1974 में हुई थी।
तो 1974 में हिप्पा की स्थापना की गई थी, Himachal Pradesh Himachal Pradesh institute of public administration, जो कि फेयरलॉन शिमला में जो है वो स्थित है, उसकी स्थापना की गई थी। और Himachal Pradesh forest corporation limited की स्थापना भी जो था वो 1974 में ही की गई थी। तो ये स्थापनाएं आपने ध्यान रखनी है कि 1974 में साथ में हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following district of Himachal Pradesh is not associated with fraternal polyandry. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला ऐसा है जो भ्रातृ बहुपति प्रथा से जो है वो संबंधित नहीं है। आपको पता है पॉलीएंड्री, पॉलीएंड्री और पॉलीगेमी ये प्रथाएं कहीं कहीं पर प्रचलित हैं हिमाचल में, ऐसा माना जाता है, परंतु बोलते हैं कि कौन सा जिला इससे एसोसिएट नहीं करता, जिसका हिस्ट्री इस तरह से नहीं रही, तो वो कौन सा है आपका कांगड़ा जिला। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। 123 का ऑप्शन सी सही आंसर है। तो इन एसोसिएट नहीं करता फ्रेटर्नल पॉलीएंड्री के साथ, जो भातृ बहु भ्रातृ बहुपति प्रथा होती है उसके साथ ही एसोसिएट नहीं करता। बाकी किन्नौर, लाहौल स्पीति, चंबा ये हो गए। अभी हम यहाँ से क्या डिस्कस कर सकते हैं, देखो हम यहाँ से ना गद्दी ट्राइब के बारे में डिस्कस करते हैं। मुख्य रूप से गद्दी ट्राइब हमें चंबा और कांगड़ा में देखने को मिलती है। इनके द्वारा जो मुख्य रूप से फेस्टिवल मनाया जाता है वो नवाला फेस्टिवल जो है वो मनाया जाता है, वो आपने ध्यान रखना है। और साथ में ही हम किन्नौर के बारे में भी ध्यान रख सकते हैं कि किन्नौर, किन्नौर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कौन कौन सी वैली आती है, तो बसपा वैली जिसको सांगला वैली कहते हैं वो किन्नौर में आती है। लाहौल स्पीति में चंद्रभागा वैली आती है, पत्तन वैली यहाँ पर आती है। चंद्रभागा दो नदियाँ हैं जो कि जो कि तांदी नामक स्थान पर आकर मिलती हैं और उसके बाद यही नदियाँ जो हैं वो आगे चलकर चेनाब का एक रूप जो है वो धारण कर लेती हैं। चंबा में भी जो है चेनाब नदी बहती है। चंबा शहर जो है वो रावी नदी के किनारे जो है वो स्थित है। इस तरह से ये सारी चीज़ें सीक्वेंस में आप ध्यान रखें, बड़ी बेसिक है परंतु रिवाइज करना ज़रूरी है। exam नाम ही उसी का है जहाँ पर हर कहीं पर कन्फ्यूज़न हो जाए, आसान से क्वेश्चन में भी कई बार कन्फ्यूज़न हो जाता है। 124 देखिए बोलते हैं the centre of Kangra school of painting was, तो बोलते हैं कि चित्रकला जो कांगड़ा चित्रकला थी उसका मुख्य केंद्र क्या था, आकर्षण बिंदु जो उसका था ना वो कहाँ पर था, जो उसका मुख्य केंद्र था ना वो सुजानपुर में था। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। सुजानपुर ना एक, सुजानपुर में देखो होली मनाई जाती है। सुजानपुर ना एक, एक तरह से सेंटर पॉइंट रहा कांगड़ा का। किस तरह से रहा, जब कांगड़ा के राजा संसार चंद को कांगड़ा का किला छोड़ना पड़ा था तब वो सुजानपुर में ही रहने लगे थे आकर। तो सुजानपुर में भी इनका जो है वो काफ़ी रहा। वहीं से होली की प्रथा भी जो है वो स्टार्ट होती है। अब होली वहाँ पर मनाई जाती है बड़े लेवल पर। साथ में आपने एक और बात ध्यान रखनी है कि सुजानपुर जब पेंटिंग का ये एक सेंटर पॉइंट रहा तो कांगड़ा पेंटिंग को जो है वो जी I tag जो है वो मिल चुका है। और कांगड़ा पेंटिंग जो था ना वो मुख्य रूप से मुख्य रूप से जो है वो किसके ऊपर जो है वो बेस होती है, क्या इसकी थीम रहती है। इसकी थीम ना मुख्य रूप से आकर्षित रहती है जो लव थीम होती है, जिस जो लव थीम है लव भगवान श्री कृष्ण की रासलीला होगी उनके ऊपर जो है वो मुख्य रूप से इसका आकर्षण बिंदु जो है वो रहता है। एक रोमांटिक सी थीम आप समझ लीजिए। और साथ में आपने क्या ध्यान रखना है कि फली फूली ना कांगड़ा की पेंटिंग तो वो राजा संसार चंद सेकंड के कार्यकाल के दौरान जो था वो फली फूली थी मुख्य रूप से। परंतु अगर कांगड़ा पेंटिंग के साथ साथ को गुलेर में भी जोड़ दिए जाए ना तो वो गोवर्धन के साथ, गोवर्धन राजा हुआ करते थे, गोवर्धन चंद, उनके कार्यकाल के दौरान जो था ये फली फूली थी पेंटिंग्स। अगर गुलेर को भी साथ में जोड़ दिया जाए, गुलेर भी कलम है और गुलेर आपको पता है कांगड़ा इससे ही तो अलग हुआ है।
कांगड़ा शैली का जो जन्मदाता माना जाता है ना, वो गुलेर कलम को ही माना जाता है कि यहीं से जो था ये जन्मी थी। और चंबा की भी पेंटिंग उस तरह से है, चंबा का रुमाल भी बड़ा फेमस है। चंबा की पेंटिंग की बात करें तो चंबा की पेंटिंग राजा राज सिंह के शासनकाल के दौरान जो था वो इसका विकास जो था वो हुआ था, तो ये भी ध्यान रखना है। चंबा कलम का विकास जो था वो राजा राज सिंह के कार्यकाल के दौरान हुआ था। परंतु एक क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है कि और चंबा पेंटिंग को जो था वो किसके कार्यकाल के किसके कौन से राजा थे जिनके कार्यकाल के दौरान जो था ये फली फूली शरण इसको मिली, तो राजा उदय सिंह जो था वो हुआ करते थे चंबा के, जब ये जो था वो फली फूली थी। चंबा पेंटिंग के बहुत सारे पेंटिंग है, जैसे कि मंगू हो गया, बनवारी हो गया, ये मुकंद हो गया, ये सारे जो है वो चंबा के ही इंपॉर्टेंट पेंटर हैं। तो इन पेंटर पेंटर्स के बारे में भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है वन ट्वेंटी फाइव, बोलते हैं त्रिलोक बोलते हैं Trilokipuri temple house the idol of, तो बोलते हैं त्रिलोकीपुरी मंदिर किसकी मूर्ति का एक भवन है। देखो त्रिलोकपुरी मंदिर की अगर हम बात करते हैं, त्रिलोकपुरी टेम्पल की अगर हम बात करते हैं तो ये किसकी मूर्ति का जो है ये भवन है। क्वेश्चन नंबर 125 का ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, त्रिपुरा सुंदरी। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब माता त्रिपुरा सुंदरी की त्रिपुरा सुंदरी की मूर्ति जो है वो यहाँ पर स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है, ये एग्जैक्टली क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। परंतु ये जो त्रिलोकपुरी मंदिर है ना, ये कहाँ पर स्थित है इसके बारे में ये भी आपको पता होना चाहिए कि त्रिलोकपुरी मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है। तो ये त्रिलोकपुरी जहाँ पर जहाँ पर महामाया बाला सुंदरी की मूर्ति स्थित है, ये जो है वो सिरमौर में स्थित है और डोम आर्किटेक्ट स्टाइल में जो है ये मंदिर बना हुआ है। सिरमौर में और भी हमें मंदिर देखने को मिलते हैं, जैसे जैसे कि सिरमौर में देई का मंदिर है सिर्फ, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। उसी तरह अगर हम और भी डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में जानें और भी डिस्ट्रिक्ट के मंदिरों के बारे में जानें तो हमें पता चलता है कि हिमाचल प्रदेश में जो है वो बहुत सारे मंदिर आते हैं, परंतु उनका आर्किटेक्ट स्टाइल बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। जैसे कि पेंट रूफ आर्किटेक्ट स्टाइल हो गया, पैगोडा आर्किटेक्ट स्टाइल हो गया। तो पेंट रूफ आर्किटेक्ट स्टाइल में जो है मुख्य रूप से शक्ति देवी मंदिर जो चंबा का है, छतरारी का, वो बना हुआ है। पेंट रूफ आर्किटेक्ट स्टाइल में ही चंबा का लक्षणा देवी मंदिर है जो बना हुआ है। बिजली महादेव मंदिर जो है वो भी जो है पेंट रूफ आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है। और हम पैगोडा स्टाइल की बात करते हैं तो पैगोडा स्टाइल में जो है वो पैगोडा स्टाइल में त्रिपुरा सुंदरी मंदिर है, नगर का हडिम्बा मंदिर है, मनाली का, कुल्लू का वो बना हुआ है। और इसी इसी तरह जो है वो आपने ध्यान रखना है कि आदि ब्रह्मा मंदिर कुल्लू के कोखान का है, वो भी इसी में बना हुआ है। डोम आर्किटेक्ट स्टाइल के हमारे जो मुख्य रूप से शक्तिपीठ हैं, जैसे कि हमारा ज्वालामुखी मंदिर हो गया, चिंतपूर्णी मंदिर हो गया, ये सारे डोम आर्किटेक्ट स्टाइल में बने हुए हैं। ये आपने सारी चीज़ें नोट करनी है। देखो पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं ना, तो पीजीटी Paper 1 के लिए हमने टेस्ट सीरीज़ भी चलाई है, उसका आपका काफ़ी अच्छा रिवीजन होगा, वहाँ से काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस होगी, जहाँ पर नेगेटिव मार्किंग से आपको डिफीट करने में, फाइट करने में हेल्प मिलेगी। तो पीजीटी टेस्ट Paper 1 की टेस्ट सीरीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप जो है वो अवेल कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर पेपर 2 में आपके नंबर क्लैश कर जाते हैं तो Paper 1 में अच्छे नंबर हो गए तो पीजीटी Paper 1 ही आपको बचाएगा, आपको नौकरी दिलाएगा। 126 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं the most useful area for the cultivation of citrus variety of fruit is. तो बोलते हैं कि कौन सा एरिया इनमें से ऐसा है जहाँ पर जो है वो नींबू वंश की किस्म की, यानी कि जो खट्टे एक तरह से फ्रूट्स होते हैं ना, उनकी जो है वो कल्टीवेशन की जाती है।
तो एक तरह से खट्टे फ्रूट्स की हम बात करते हैं ना, तो शिवालिक हिल्स जो आती है ना, शिवालिक हिल्स ऑप्शन है सही आंसर है। शिवालिक जो रेंज है ना, शिवालिक पहाड़ियों की रेंज है ना, यहाँ पर मुख्य रूप से आपको इस तरह के फ्रूट देखने को मिलेंगे, नींबू लाइक वैरायटी के फ्रूट्स जो सिट्रस होते हैं। सिट्रस फ्रूट्स यहाँ पर मिलेंगे, चलो सही बात है, परंतु शिवालिक पर्वत श्रेणियाँ जो है ना, ये आपको पता होना चाहिए। ये आउटर रेंज में जो है वो आती हैं और इनको मानक पर्वत के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। इनकी जो रेंज है ना वो वेरी करती है 350 मीटर से लेकर 1500 मीटर के बीच में। मुख्य रूप से यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि ऊना का कुछ क्षेत्र यहाँ पर आ जाता है, बिलासपुर का कुछ क्षेत्र, हमीरपुर का कुछ क्षेत्र, कांगड़ा के क्षेत्र इसमें आ जाते हैं कुछ एक। वैसे तो कांगड़ा का जो धर्मशाला वाला क्षेत्र है ना वो धौलाधार में आता है, धर्मशाला से तो धौलाधार दिखाई देती है, तो वो मुख्य रूप से धौलाधार रेंज में जो है वो फिर आता है। और इसी तरह हमें हमें ये भी जानने को मिलता है कि जिस तरह शिवालिक को जो है वो मानक पर्वत के नाम से जाना जाता है, धौलाधार पर्वत श्रृंखला जो है ना उसको मौलाक पर्वत के नाम से जो है वो जाना जाता है। तो मानक और मौलाक इसमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। शिवालिक जो है वो मानक पर्वत, धौलाधार जो है वो मौलाक पर्वत के नाम से जाना जाता है। दूसरी ओर हमें जानने को मिलता है सिट्रस फ्रूट्स के बारे में। सिट्रस यानी कि खट्टे फ्रूट्स, खट्टे फ्रूट्स जो है यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है विटामिन से। तो कौन सी विटामिन है, जो विटामिन सी है ना, विटामिन सी की जब कमी हो जाती है तो खट्टे फ्रूट खाने के लिए कहा जाता है कि आप खट्टे फ्रूट खाएंगे तो विटामिन सी की कमी जो है वो दूर हो जाएगी। विटामिन सी का जो केमिकल नाम है ना वो एस्कॉर्बिक एसिड जो है वो उसका केमिकल नाम आता है। और अगर इसकी कमी हो जाए ना, विटामिन सी की कमी, तो स्कर्वी रोग है ना, स्कर्वी रोग जो है वो इसकी कमी के कारण जो है वो होता है। तो ये भी ध्यान रखें, हमारे पास अलग अलग विटामिन हैं, जैसे कि विटामिन ए है, विटामिन सी है, विटामिन डी है, विटामिन ई है, विटामिन के है और विटामिन बी की अलग अलग वैरायटीज आती हैं, B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B twelve, ये सारी आती हैं। हम विटामिन ए के बारे में जानते हैं। विटामिन ए का जो केमिकल नाम है वो रेटिनल है। विटामिन सी का केमिकल नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन डी का केमिकल नाम कॉलिसेलिफिरोल है। विटामिन ई का केमिकल नाम टोकोफेरोल है। विटामिन के का केमिकल नाम फिलोक्विनोन है। वो सारे आपने ध्यान रखने। अगर आपने पढ़े हैं तो रिवाइज़ आपका अच्छा हो रहा है, नहीं भी पढ़े हैं, अगर सपोज़ करो बहुत पहले पढ़े थे अभी आपने नहीं पढ़े तो एक रिवाइज़ आपका हो रहा है। पन्ने पलटें फटाफट अपनी किताबों के जहाँ पर आपने ये चीज़ें लिखी हैं, जहाँ से आपने पढ़ी हैं, और देखें इन चीज़ों को कि मैं क्या कह रहा हूँ और आपको क्यों याद नहीं आ रही है। ऐसे ही तो आपका रिवीजन होगा। मैंने सारे विटामिन बता दिए, विटामिन कोई बी ट्वेल्व का बता दो, कोई विटामिन बी वन का बता दो, कोई विटामिन बी टू का बता दो, कोई विटामिन बी फाइव का बता दो, इस तरह से केमिकल नाम आप बता दो जिस जिस विटामिन का बता सकते हैं। यहाँ से भी आपका रिवीजन हो जाएगा एक अच्छा खासा, और विटामिन का एक नंबर का क्वेश्चन अगर आता है तो वो आपका पक्का हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं agro economic research centre is located in Himachal Pradesh है। तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश में एग्रो इकोनॉमिक रिसर्च सेंटर जो है वो कहाँ पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये शिमला में जो है वो स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर है, शिमला में स्थित है। शिमला में हमारे क्या क्या चीज़ें स्थित हैं जो exam में पूछी जाती हैं। देखो शिमला में पूछ लिया जाता है कि शिमला में जो है वो सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है। वो कहाँ पर स्थित है? वो वैसे तो कुफरी में स्थित है, अगर कुफरी ऑप्शन में नहीं होगा तो बेमलोई ऑप्शन में होगा, वो आपने ध्यान रखना है। और क्या शिमला में स्थित है? शिमला में जो है वो वाइस रेगल लॉज स्थित है, चौड़ा मैदान में स्थित है। शिमला में पीटरहॉफ है, ये भी चौड़ा मैदान में स्थित है। शिमला में स्टेट म्यूजियम है जो कि चौड़ा मैदान के समीप स्थित है। तो ये तीनों सेंटर पॉइंट में ही स्थित हैं, चौड़ा मैदान के आसपास ही स्थित हैं। हमने टैगोर केंद्र भी पढ़ा है, टैगोर केंद्र भी शिमला में स्थित है। ये हमने गिरिराज पत्रिका में पढ़ा है, प्रीवियसली exam में पूछा जा चुका है, तो वो भी आपने साथ में नोट करना है, ध्यान रखना है कि कहाँ पर स्थित है। शिमला में ही स्थित है टैगोर केंद्र भी। अब मुझे आप कमेंट करके बताओ कि हिमाचल प्रदेश जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पर स्थित है। हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी, इसका केंद्र जो है वो कहाँ पर स्थित है, वो आपने मुझे कमेंट करके बताना है। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी तो शिमला में स्थित है, मैं टेक्निकल यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ। और देखिए, अगर अभी तक आपने हमें TELEGRAM पर ज्वाइन नहीं किया है, जहाँ पर आपको पीजीटी की टेस्ट सीरीज, ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पर ज्वाइन कर लें। TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one करके सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो exam में आपकी हेल्प करती है वो सब मिल जाएगा। आज की इस 25-26 मिनट की वीडियो में ना लगभग लगभग हमने ना 50 60 100 के करीब क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हमने डिस्कस किए, डिटेल में जो हमने जाने, पॉइंट्स हमने जाने। अगर आपने हर एक पॉइंट को ध्यान से सुना होगा ना तो डेफिनेटली आपकी हेल्प बहुत ज़्यादा होगी, चाहे exam में ऑप्शन एलिमिनेट होंगे, डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्वेश्चन होंगे, परंतु हेल्प ज़रूर होगी। आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.